आज कोई बहतरीन युनिवर्सिटीज की बात करे तो दिमाग में आते हैं आक्सवर्ड, ये और केम्रिज जैसे नाव लेकिन एक कमाल की बात बताँ करीब 1500 साल पहले कहानी कुछ और ही थी क्योंकि तब भारत में थी एक ऐसी युनिवर्सिटी जो आज दुनिया की सबसे पुरानी युनिवर्सिटीज में से एक है नालंदा नालंदा शब्द तीन शब्दों से बना है ना प्लस आलम प्लस दा इसका मतलब है एक ऐसा उपहार जिसकी कोई सीमाना हो वाकई जैसा नाम वैसा काम इस युनिवर्सिटी में ज्यान का भंडा था यहां सिर्व धार में ग्रंथ ही नहीं बलकि लिट्रिचर, फियोलिची, लॉचिक, मेडिसिन और फिलोसिफी जैसे कई सब्चेक्ट्स पढ़ाए जाते थे और तो और हर सब्चेक्ट का भरपूर ग्यान देने के लिए बनाई गई थी नौ मंजिला लाइब्ट्रिचर, जिसमें लाख दो लाख नहीं, नब्बे लाख से भी ज्यादा बुक्स और मैनिस्कृप्ट्स थी ये युनिवर्सिटी 700 साल तक दुनिया को सीख दे दी रही लेकिन नालंदा ने कई बार हमलों की मार को भी जेला